वाकि हुड के डोह में दिहगाव रंगारी की 27 वर्ष्य युवक विशाल गायकवार की डूप कर मौत हो गई यह वाकियार रविवार की दुपर को घटित हुआ लेकिन मामला सोमवार की सुभा उजा कर हुआ विशाल रविवार को उसके गाव के ही बंटी बोकडे, अमित भोयर, स्वपनिल लिको से उदेश इन चार मित्रों के साथ बंटी की चार पईया वाहन में बैट कर खूमने निकल गए थे गोमने जाने के पुर्व विशाल ने उसके दोस्त प्रने जोगी से मिलकर उसके दुकान में बाईक रखकर गया था और चार बच्छे तक वापस आकर नाकपुर साथ में जाने का वादा प्रने से किया था विशाल दोस्तों के साथ वहाँ से निकल कर वाकी ताचो दिन दरगा परीसर में गए वहाँ से वे पाचों लोग प्रतिबंदित छेत्रव वाकी हुड गे वाकी हुड परीसर से कनान नदी भेकर शाती है इस जगा नदी तीन जगा से मुड़ी है इस नदी में जगा जगा डोह बने है विशाल और उसके दोस नहाने के लिए नदी में उतर कर मौच मस्ती कर रहे थे इसी दर्मियान विशाल नदी में बने डोह में चला किया देखते ही देखते डूप कर सभी के आखों से ओचल हो किया विशाल की डूब कर मौत हो जानी से चारों दोस्त घर वापस आ गए चार बजी तक विशाल वापस नहीं आया इसलिए प्रणे ने विशाल को फोन किया लेकिन उसका फोन बना रहा था प्रणे ने बंटी को फोन करके विशाल के बारे में पूछा लेकिन बंटी ने प्रणे को कुछ नहीं बताया राद गुजरने के बाद भी विशाल वापिस नहीं आया तो सोमवार की सुभर प्रणे ने विशाल के दोस्तों से कड़ी पूछता चकी तब कहीं बंटी ने सारी हकीकत बताई पुलिस को घटना सल बुलाया क्या गुते खोरों ने तीन बचे तक शुफ को ढूण निकाला विशाल एक मिलना सार युवक था दथा बंटी के पास सूपरवाइजर का काम करता था काम से आने के बाद वो खुद का पांटेला भी चलाता था इस घटना की खबर गाव में पता होने के बाद से गाव में शोक की लहर दोड़ पड़ी है वाकिवड के कनान नदी में बने डोह में अभी तक पचास से अधिक लोगों की डूप कर मौत हो चुकी है यह सिलसला निरंतर चल रहा है इसे के रोकताम के लिए पुलिस स्टेशन खापा स्थानिय ग्राम पंचायत ता तहसल प्रशासन ने बोट लगा कर सामानने लोगों के घूमने पर पाबंदी लगा दी थी लेकिन फिर भी लोग इन बोट को नजरंदास कर सुकून और भीड़भार से दूर इस संसान जगह दारू पाटी करके चुप कर आते है NBCN के लिए वाकिसी अरुन महाजन की रिपोर्ट